बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro Tak dot com.
देखिए, मेष राशि वालों की सप्ताह की शुरुआत होगी और धन लाभ की बेहतर स्थितियां बननी शुरू हो जाएंगी। यानी सप्ताह की शुरुआत से ही आपको बढ़िया पैसे की प्राप्ति होगी। मानसिक चिंताएं आपकी समाप्त होंगी। बेवजह के जो टेंशन्स आपने पाले हुए हैं वो इस सप्ताह में कम होंगे और मन आपका पहले की तुलना में ज्यादा बेहतर होगा। देखिए, स्वास्थ्य भी इस सप्ताह में आपका बेहतर होगा। जब ये सप्ताह शुरू होगा और धीरे-धीरे आगे बढ़ेगा तो आप देखेंगे कि आपकी हेल्थ भी बेहतर हो रही है, लेकिन फिर भी आपको अपना ध्यान बनाए रखना चाहिए। इस समय आपको करियर में बेहतर अवसर मिलेंगे। आप करियर में परिवर्तन करने का विचार कर रहे हैं और बिल्कुल उसका सही समय आ गया है। आप करियर में परिवर्तन कर सकते हैं और उसके बेहतर अवसर इस समय आपको मिलेंगे। इस सप्ताह के अंत में आपके घर में, आपके परिवार में कोई मंगल कार्य हो सकता है, इस बात की संभावना बन रही है। तो कुल मिला के सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा है और स्वास्थ्य भी पहले की तुलना में बेहतर हो रहा है, लेकिन अभी भी अपने स्वास्थ्य पर ध्यान बनाए रखिएगा। इस सप्ताह में मंगलवार का दिन आपके लिए सबसे ज्यादा अच्छा होगा। जो भी आपके महत्वपूर्ण काम हैं, जो भी आपके इंपॉर्टेंट काम हैं, अगर आप मंगलवार के दिन करें तो आपको लाभ जरूर होगा। वृषभ राशि, सप्ताह की शुरुआत से आपकी व्यस्तता काफी ज्यादा बढ़ी रहेगी। काफी ज्यादा दौड़ भाग और कार्यों में आप व्यस्त रहेंगे। तमाम रुके हुए काम इस समय आप निपटा पाएंगे और तमाम रुके हुए काम इस समय आपके पूरे होंगे। धन का जो आगमन है वो कुल मिलाकर आपके लिए ठीक बना रहेगा। खर्चे थोड़े से बढ़ेंगे, हालांकि पैसे चूंकि बराबर मात्रा में आते रहेंगे तो बहुत ज्यादा चिंता की बात नहीं है। संतान को लेकर आपके मन में चिंताएं थोड़ी सी थी पहले, वो चिंताएं समाप्त होंगी इस सप्ताह में। संतान की उन्नति होगी और आपके परिवार में शुभ कार्य होंगे। तो सप्ताह अच्छा तो दिख रहा है आपके लिए। ध्यान कहां रखना है? अपने वाणी का और अपने स्वभाव का आपको इस सप्ताह में ध्यान रखना है। कुछ भी ऐसा मत बोल दीजिएगा, कुछ भी ऐसा मत कर दीजिएगा जिससे आपके रिश्ते खराब हों। साथ ही साथ अपने खान पान का भी ध्यान इस सप्ताह में बनाए रखिएगा, क्योंकि डाइजेशन को लेकर के, पेट को लेकर के इस सप्ताह में दिक्कतें हो सकती हैं।
इस सप्ताह बृहस्पतिवार का जो दिन है वो आपके लिए सबसे ज्यादा उत्तम होगा। अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप बृहस्पतिवार के दिन करें तो काम में सफलता जरूर मिलेगी। मिथुन राशि, सप्ताह शुरू होगा, यात्रा की शुरुआत हो जाएगी। सप्ताह की शुरुआत से ही आपके लिए यात्रा के योग बन रहे हैं। इस समय करियर की बाधाएं आपकी समाप्त होंगी और आपकी तमाम मानसिक चिंताएं इस समय कम होंगी, हल होंगी। संपत्ति के काम में, संपत्ति खरीदने में, बेचने में, बनवाने में आप थोड़े व्यस्त रह सकते हैं इस समय, ऐसा लग रहा है। धन की स्थिति आपकी बेहतर रहेगी। जिम्मेदारियां जो हैं आपकी वो निश्चित रूप से पूरी होंगी। पैसा ठीक से आता रहेगा और परिवार की जो जिम्मेदारियां हैं, पति पत्नी की, बच्चे की, माता पिता की, ये जिम्मेदारियां आप पूरी कर पाएंगे। ध्यान कहां रखना है? अगर किसी पेपर पे आपको साइन करना है, चेकबुक पे साइन करना है, कोई डॉक्यूमेंटेशन करना है, तो इस सप्ताह में लिखा पढ़ी के मामलों में आपको सावधानी रखनी चाहिए। अगर इस सप्ताह आप लिखा पढ़ी के मामलों में सावधानी नहीं रखेंगे तो किसी मुश्किल में भविष्य में पड़ सकते हैं। इसलिए पेपर के जो काम हैं, लिखा पढ़ी के जो काम हैं, उसमें थोड़ा सावधान रहेंगे। इस सप्ताह शनिवार का दिन आपके लिए सबसे ज्यादा उत्तम होगा, सबसे ज्यादा बढ़िया होगा। अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप शनिवार के दिन निपटाएं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। कर्क राशि, इस सप्ताह की शुरुआत में आपको अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना है। सप्ताह की शुरुआत में आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, सेहत खराब हो सकती है और ज्यादातर जो सेहत खराब दिख रही है वो मानसिक अशांति की वजह से दिख रही है, मानसिक तनाव की वजह से दिख रही है, यानी मेंटली आप परेशान हो सकते हैं। हालांकि देखिए, आप बुद्धिमानी से समस्याओं को हल भी कर लेंगे। अगर मानसिक दिक्कतें हैं तो ऐसे संकेत भी हैं कि मेंटली आप मजबूत होकर के इन समस्याओं को सुलझा लेंगे। करियर की स्थिति आपकी अच्छी रहेगी, धन की स्थिति आपकी अच्छी रहेगी, यानी करियर और धन को लेकर के मुश्किलें नहीं होंगी। शिक्षा और प्रतियोगिता के अगर परिणाम आने वाले हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं या किसी कंपटीशन के रिजल्ट इस समय आने वाले हैं, तो शिक्षा और प्रतियोगिता के मामले में आपके लिए सफलता के योग बन रहे हैं।
इस सप्ताह रविवार का दिन आपके लिए सबसे ज्यादा अच्छा होगा। अपने सारे महत्वपूर्ण काम आप रविवार को अगर निपटाते हैं तो सफलता ज्यादा मिलेगी। इस सप्ताह में केवल शुरुआत में आपको मानसिक तनाव से बचना होगा। सिंह राशि, सप्ताह की शुरुआत में आपके घर में कोई शुभ, कोई मंगल कार्य हो सकता है और अगर आप अविवाहित हैं तो अविवाहितों का विवाह इस समय तय हो सकता है। अगर आपकी शादी नहीं हुई है, शादी संबंधी बात चल रही है तो इस समय आपकी शादी फाइनल हो सकती है। संपत्ति के मामलों में और पारिवारिक मामलों में इस समय आपकी व्यस्तता रह सकती है। इस समय आपकी व्यस्तता बढ़ सकती है। धन की जहां तक बात है, धन की स्थिति आपकी कुल मिलाकर ठीक बनी रहेगी, यानी सप्ताह अच्छे संकेत आपके लिए दे रहा है। ध्यान कहां रखना है? इस सप्ताह एक तो स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, सर्दी जुकाम बुखार आपको हो सकता है, उसका ध्यान बनाए रखना जरूरी होगा। और इस सप्ताह में वाहन चलाने में भी आपको सावधानी रखनी होगी, वाहन की वजह से आपको चोट चपेट लग सकती है। सोमवार का दिन इस सप्ताह आपके लिए बहुत ज्यादा उत्तम होगा। अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप सप्ताह की शुरुआत में सोमवार के दिन करें तो इसके परिणाम आपके लिए शुभ रहेंगे। कन्या राशि, सप्ताह की शुरुआत से आपकी व्यस्तता काफी ज्यादा बढ़ी हुई दिखाई दे रही है। ये सप्ताह आपके लिए बहुत व्यस्त जाने वाला है। काम की अधिकता इस सप्ताह में दिख रही है और इसी काम के चक्कर में कोई छोटी यात्रा भी आपकी हो सकती है। इस समय या तो आप कोई संपत्ति खरीदने या बेचने के मूड में हैं, स्थान परिवर्तन के मूड में हैं, ऐसा होने की संभावना बन रही है कि आप संपत्ति खरीदेंगे या बेचेंगे, साथ ही साथ स्थान परिवर्तन करेंगे, इसकी प्रबल संभावनाएं आपके लिए दिखाई दे रही हैं। धन की जो स्थिति है ये कुल मिलाकर आपके लिए बिल्कुल ठीक, बिल्कुल बेहतर बनी हुई है। पैसे को लेकर के कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है। कहां ध्यान रखना है? संतान पक्ष को लेकर के, संतान के पढ़ाई को, करियर को, विवाह को लेकर के आपके मन में चिंताएं हो सकती हैं। संतान का तनाव इस सप्ताह में आपके ऊपर दिख रहा है। बुधवार का दिन आपके लिए इस सप्ताह में उत्तम रहेगा। अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप बुधवार के दिन करते हैं तो इसके प्रभाव, इसके परिणाम आपके लिए बहुत शुभ रहेंगे। तुला राशि, सप्ताह की शुरुआत में आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग इस समय बन रहे हैं, यानी आपको निरंतर पैसे मिलते रहेंगे। पैसे को लेकर के कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
काम के आपको नए और लाभदायक अवसर इस समय मिल सकते हैं। काम के बेहतर अवसर मिलने की संभावना दिख रही है। शिक्षा के मामले में, प्रतियोगिता के मामले में अगर कोई परिणाम आना है तो वो परिणाम आपके पक्ष में आएगा, अनुकूल परिणाम आपको प्राप्त होंगे। इस समय अपने घर से दूर स्थान से या विदेश से आपको कोई लाभ हो सकता है, ये संभावना आपके लिए बन रही है। तो भाई तुला राशि के लोगों, ये सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है और इस सप्ताह में प्रयास करने पर आपको सफलता भी मिलेगी। ध्यान कहां रखना है? इस सप्ताह नशे से आपको बचाव करना है। नशा मत करिएगा इस सप्ताह में, बचिएगा और वाहन सावधानी से चलाइएगा, बेवजह की चोट चपेट के शिकार आप हो सकते हैं। शनिवार का दिन इस सप्ताह में आपके लिए विशेष अनुकूल रहेगा। शनिवार के दिन आपके लिए सफलता की संभावनाएं काफी बेहतर दिखाई दे रही हैं। वृश्चिक राशि, सप्ताह की शुरुआत में आपकी सेहत बिगड़ सकती है, स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा। ये सप्ताह शुरू होगा, आप बीमार पड़ सकते हैं और कारण यह है कि बेवजह की चिंताएं होंगी आपको, बेवजह का मानसिक तनाव होगा आपको, इस तरह की संभावना भी आपके लिए बन रही है। लेकिन धीरे धीरे आपकी स्थितियां बेहतर होंगी। परिवार का सहयोग आपको निश्चित रूप से प्राप्त होगा। इस समय स्थितियां इंप्रूव करेंगी, परिवार वाले आपके साथ खड़े रहेंगे। मुश्किलें जरूर हैं सेहत की और मन की, लेकिन धन की जो स्थिति है ये कुल मिलाकर आपके लिए ठीक रहेगी। पैसों की मुश्किल आपको परेशान नहीं करेगी। सप्ताह के अंत में कोई रुका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है। इस सप्ताह के अंत में आपका रुका हुआ काम आसानी से बन जाएगा। रविवार का दिन इस सप्ताह में आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो आपको अगर कोई महत्वपूर्ण काम करना है तो आप सप्ताह के अंत तक रुकिएगा और अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप रविवार के दिन करेंगे तो उन कामों में सफलता जरूर मिलेगी। धनु राशि, सप्ताह की शुरुआत में आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं। लंबी यात्रा नहीं है, छोटी यात्रा है, लेकिन आकस्मिक रूप से यात्रा पर जाने की नौबत आ सकती है। इस समय आपके करियर में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन हो सकता है।
इस समय आपके करियर में महत्वपूर्ण बदलाव के संकेत दिखाई दे रहे हैं। हालांकि देखिए, धन की जो स्थिति है वो आपकी अच्छी बनी हुई है और इस समय आपको रुका हुआ धन मिल सकता है। जहां वर्तमान में रह रहे हैं वहां से काफी दूर जा करके आपके स्थान परिवर्तन की संभावना बन सकती है। ध्यान कहां रखना है? आप जो योजना बना रहे हैं, जो प्लानिंग कर रहे हैं, जो भविष्य के लिए चीजों को सोच रहे हैं, उनको सीक्रेट रखिएगा। अपनी योजनाओं को अगर आप गोपनीय रखें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। सोमवार का दिन इस सप्ताह में आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अपने महत्वपूर्ण काम सप्ताह की शुरुआत में ही करिए, खासतौर से सोमवार के दिन करते हैं तो आपको सफलता ज्यादा मिलेगी। मकर राशि की सप्ताह की शुरुआत में बेवजह की चिंताएं आपके मन में दिखाई दे रही हैं और ये चिंताएं परिवार की वजह से हो सकती हैं, क्योंकि इस समय पारिवारिक समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। हालांकि देखिए, करियर में जो आपकी स्थिति है वो निश्चित रूप से मजबूत बनी रहेगी। करियर में किसी तरह की दिक्कत आपके लिए दिखाई नहीं दे रही है। धन लाभ की स्थितियां आपकी बढ़िया हैं और इस समय अगर आप कोशिश करें तो आपको फंसा हुआ धन प्राप्त हो सकता है। इस सप्ताह संपत्ति संबंधी कोई महत्वपूर्ण काम है, अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, आप प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं, प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन शुरू करवाना चाहते हैं, आप बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। यानी सप्ताह अच्छा है, केवल शुरुआत के समय में सावधानी रखिएगा। सप्ताह की शुरुआत में परिवार में कोई कलह कलेश ना हो, बेवजह के विवाद ना हो, बेवजह का तनाव ना हो, इसका ध्यान रखना आपके लिए जरूरी होगा। बुधवार का दिन इस सप्ताह में आपके लिए विशेष अनुकूल रहेगा। अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप बुधवार के दिन करते हैं तो उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। कुंभ राशि, सप्ताह की शुरुआत में करियर में सफलता के सुंदर योग आपके लिए दिखाई दे रहे हैं। यानी ये सप्ताह शुरू होगा और करियर आपका बेहतर होगा। धन को लेकर के थोड़ी बहुत चिंताएं रहती हैं मन में, लेकिन धन की स्थिति इस सप्ताह में बेहतरीन हो जाएगी और संपत्ति का लाभ भी इस समय हो सकता है। कोई पुरानी संपत्ति सेल कर सकते हैं, नई संपत्ति खरीद सकते हैं। शिक्षा और प्रतियोगिता के मामलों में आपको सफलता मिलती हुई भी इस समय दिखाई दे रही है।
और इस समय धर्म की तरफ और अध्यात्म की तरफ आपका झुकाव भी काफी तेजी से होगा। देखिए, कुंभ राशि वालों की शनि की साढ़े साती चल रही है और ज्यादातर उनको मानसिक तनाव का सामना इन दिनों में करना पड़ रहा है। ऐसे में यह सप्ताह आपको राहत देने वाला सप्ताह है। अपने महत्वपूर्ण काम इस सप्ताह में करिएगा और ज्यादातर आपको ध्यान देना है धन के मैनेजमेंट पर, पैसे रुपए के मैनेजमेंट पर, पैसा कितना आया कितना गया, कहां इस्तेमाल करना है, इस पर ध्यान देना आपके लिए आवश्यक होगा। सोमवार का दिन इस सप्ताह में आपके लिए विशेष अनुकूल रहेगा। इस सप्ताह में सोमवार के दिन अगर आप महत्वपूर्ण काम करते हैं तो उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। मीन राशि, सप्ताह की शुरुआत में स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा। सप्ताह की शुरुआत में आपकी सेहत बिगड़ सकती है। परिवार के बड़े बुजुर्गों के साथ, आपके परिवार में जो भी आपके बड़े हैं, आपके माता पिता हैं, आपके बड़े भाई बहन हैं, दादा दादी हैं, उनके साथ भी अपने संबंध आपको ठीक बनाए रखने होंगे। सप्ताह के मध्य से, खासतौर से बुधवार के दिन से आपकी रुकावटें दूर होती चली जाएंगी, चीजें बेहतर हो जाएंगी। करियर और धन की स्थिति में बुधवार के बाद से लगातार सुधार होता हुआ आपके लिए दिख रहा है। इस समय विदेश से या जहां आप रहते हैं वहां से दूर के स्थान से आपके लिए लाभ होने के योग बन रहे हैं। बृहस्पतिवार का दिन आपके लिए विशेष अनुकूल रहेगा। अपने महत्वपूर्ण काम अगर आप बृहस्पतिवार के दिन करें तो इन कामों में आपको सफलता जरूर मिलेगी।